नमस्कार, मैं परंजॉय गुहा ठाकुरता और आप सबको मैं स्वागत कर रहा हूं newsclick में। आज हम बनारस में हैं और पूर्वांचल, उत्तर प्रदेश का पूर्वांचल और उत्तर प्रदेश का चुनावी माहौल के बारे में मैं बात कर रहा हूं। मेरा साथ है आज विजय कृष्ण जी, वरिष्ठ पत्रकार और सामाजिक कार्यकर्ता। विजय जी, पहला सवाल यह है कि यहाँ का राजनैतिक ये जो चुनावी माहौल आप कैसे देख रहे हैं? क्योंकि हम बनारस इधर उधर घूम के देखा, हमें तो नहीं लगा कि यहाँ पे कुछ चुनाव होने वाले हैं।
नहीं, देखिए, दो चीज़ें हैं पर जो ये इलेक्शन होने जा रहा है, हर इलेक्शन से इसका थोड़ा डिफरेंट है। एक तो ये कोरोना काल के बाद का इलेक्शन है, तो कोरोना का जो इफेक्ट होता है, जिसकी वजह से चुनाव प्रचार में काफ़ी कुछ बंदिशें हो गई, तो उसके चलते आपको बहुत सारा शोर शराबा नहीं सुनाई दे रहा है। नहीं, अब तक तो बहुत सारी हर पार्टी की जितनी भी लीडरशिप है, सेंट्रल लीडरशिप है, अब तक उनके बहुत सारे दौरे हुए होते बनारस में, तो एक माहौल बनता था। और दूसरा ये कि जो उत्तर प्रदेश के चुनाव जो सात चरण में हो गए, तो पूर्वांचल में आखिरी चरण में चुनाव है, तो हर पार्टी इसकी लीडरशिप भी उसका ध्यान जो है जहाँ पहले चुनाव है वहाँ है। कुछ पार्टियों के कैंडिडेचर बिल्कुल लास्ट मोमेंट में डिसाइड हुए हैं, जो सत्रह तारीख को हुए हैं, तो अब वो धीरे धीरे जो है उसमें वार्म अब होगा, धीरे धीरे लोग अपना अब शुरू किए हैं। और अभी बड़े पार्टियों के नेता तो अभी किसी के दौरे हुए नहीं, लेकिन अब दो चार दिन में शुरू हुए हैं, हो गए, तो अब धीरे धीरे उसका मोमेंटम पकड़ेगा।
विजय जी, ये बनारस या वाराणसी शहर में तो ये तो भारतीय जनता पार्टी का घर है। यहाँ सब लोग मोदी जी, आदित्यनाथ जी का गुणगान करते हैं। यहाँ काशी विश्वनाथ कॉरिडोर का उद्घाटन किया प्रधानमंत्री। मगर ग्रामीण इलाका में माहौल और कुछ है। वहाँ पे हम लग रहा है कि एक तरह से ऐसा नहीं है कि एक पार्टी का जीत निश्चित है। एक तरह से हम देख रहे हैं कि एक चुनावी एक प्रतिद्वंदिता, एक कंपटीशन है। और ऐसे भी लोग हम जिन लोगों से हमने बात किया, बोला इस बार कांटे का टक्कर हो सकता है। पाँच साल पहले जो भारतीय जनता पार्टी 403 विधानसभा केंद्र में 312 में जीता और उनका सहयोगी दल के साथ अगर 322, 323 के आसपास पहुंच गए, इस बार माहौल और कुछ है। आप कैसे देख रहे हैं, आपका विश्लेषण क्या है?
आपकी बात सही है कुछ हद तक, तो उसके देखिए पृष्ठभूमि में जाइए ज़रा।
बनारस 89 के बाद अगर आप देखिए, जब राम मंदिर का आंदोलन चला, तो मेरा अपना मानना है कि आरएसएस नागपुर के बाद सबसे ज़्यादा फोकस बनारस पे किया। कारण क्या है कि पूरे ईस्टर्न इंडिया को, ईस्टर्न इंडिया कह लीजिए चाहे पूर्वांचल कह लीजिए, पूरा इंडिया तो नहीं कह सकते, कलकत्ता का रिजल्ट तो अभी आप देख ही लिया आपने बंगाल का, तो ईस्टर्न को पूरी तरह से करने के लिए उन्होंने बनारस में अपने बहुत वेल मैकेनाइज्ड ढंग से अपना काम करती है आरएसएस। और 89 के बाद लगातार आप देखिए तो भाजपा के सांसद और एमएलए हैं जीतते रहे। केवल एक बार डॉक्टर राजेश मिश्रा बीच में चुनाव जीते थे कांग्रेस के, उसके पहले श्री संत दीक्षित थे जब राम मंदिर आंदोलन हुआ, फिर शंकर प्रसाद जायसवाल जी हुए, और अब तो खुद प्रधानमंत्री जी हैं। तो अब एक तो ये है कि भाई देश के प्रधानमंत्री ही हैं, सांसद है, तो जिस तरफ आपने इशारा किया शहर में, तो एक बट ऑब्वियस है कि जहाँ से प्रधानमंत्री हैं तो उसका असर नेचुरल रूप से कुछ ज़्यादा होगा। लेकिन ये चुनाव में एक बड़ी सिग्निफिकेंट बात आप देखेंगे, बड़ी कोशिश किया BJP ने कमंडल को चलाने का,
मंदिर, मस्जिद, अस्सी फीसदी, बीस फीसदी।
लेकिन कमंडल का असर हो नहीं रहा है। तो जो आपने ग्रामीण परिवेश की बात बताई, तो ग्रामीण इलाके में कमंडल का कोई असर नहीं है, इसीलिए वहाँ ऑल टुगेदर आप देखेंगे तो बिल्कुल डिफरेंट पोजीशन है। और आपने काशी विश्वनाथ धाम की बात की, तो देखिए अभी वो तत्काल कुछ ही दिन पहले उसका उद्घाटन हुआ। तो जो बनारस के बाहर के लोग हैं, मतलब इसका बड़ा आपने देखा होगा कि मीडिया पे बड़ा प्रचार हुआ जब प्रधानमंत्री जी गंगा में उनका नहाने से लेके हर चीज़ को आपने देखा होगा, इतना बड़ा इवेंट था वो। लेकिन काशी विश्वनाथ लोग दर्शन करने आते थे, धाम को घूमने नहीं आते थे। बनारस में जितने भी प्रोमिनेंट मंदिर हैं वो सब गलियों में हैं, चाहे महामृत्युंजय का मंदिर हो, काल भैरव हो, आस भैरव, जितने भी भैरव के मंदिर हैं सब गलियों में हैं। यहाँ लोग दर्शन करने आते थे, धाम को घूमने नहीं आते थे। तो वो एक अलग बहस का विषय है। और आप देखेंगे कि आप पता नहीं गए कि नहीं अभी काशी विश्वनाथ धाम में, जब चौक की तरफ जाएंगे तो बिल्कुल वो पूरा प्लेग्राउंड की तरह हो गया है, एकदम मैदान खुला खुला जो पहले गली थी। लेकिन दशाश्वमेध की तरफ से जब जाएंगे तो वही गलियां हैं। और विश्वनाथ गली पूरी दुनिया में मशहूर थी, तो एक तरफ तो उस गली का स्वरूप पूरा समाप्त हो चुका है। ठीक है, आम आदमी को बहुत ओपन स्पेस हो गया तो दर्शन करने में बड़ी सुविधा होगी। तो बाहर के बाहर के लोगों को जब कहीं गए बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन बहुत सारे लोग इससे बनारस में जो खुल के नहीं बोल पा रहे हैं, जिनकी उसमें दुकानें भी गईं। और एक अलग बहस ली है कि उसमें बहुत सारे मंदिरों को भी तोड़ा गया, उन मूर्तियों को उठा के रखा हुआ है जिनमें प्राण प्रतिष्ठा हुई थी। यहाँ विरोध भी हुआ, लेकिन वो विरोध उतना मुखर हो नहीं पाया, चाहे जो वजह, उसकी बहुत सारे वजहें हैं कि लोग नहीं कर पाए।
शायद शायद कुछ लोग डरे भी डरे हुए हैं।
कह सकते हैं आप।
नहीं देखिए विजय जी, ये बात है कि
नहीं तो जो मैं पॉइंट अब पूरा कर लूँ कि कमंडल नहीं चल पाया आपकी बार, तो जो ग्रामीण परिवेश में बिल्कुल ऑल टुगेदर है चीज़ें, उसमें महंगाई भी बहुत बड़ा इशू है, बेरोजगारी है, तो कमंडल पर ये इश्यूज भारी हो गए।
बेरोजगारी,
दूसरा जो एक सबसे बड़ी चीज़ है, मैं एक मैंने पहले भी एक चैनल पे ये बात बोली थी कि एक पिछड़े वर्ग के सम्मेलन में मैं गया हुआ था, ऐसे ही मैं चला गया था उसमें। वहाँ सारे लोग जो थे एक बात कह रहे थे, और उसमें ख़ासतौर से पटेल लोग बहुत थे, नाइन्टी परसेंट थे, कि साहब ये कारपोरेट्स को जिस तरीके से कारपोरेशन कारपोरेट्स का कब्जा होता जा रहा है पीएसयूज पे, तो हमारे twenty percent seven percent reservation का मतलब क्या रह जाएगा, आरक्षण का मुद्दा।
ये आरक्षण का मुद्दा।
तो वो ऐसा नहीं है, वो अवेयर हैं कि जो चीज़ें हो रही हैं। तो ग्रामीण परिवेश में ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा लोगों पे इफेक्ट कर रही हैं,
विजय जी, मेरा कहना, आ, मैं एक सवाल आपसे उठा रहा हूँ। ये पूर्वांचल का एक आ, ये इलाका चुनाव में, इस चुनाव में महत्वपूर्ण है। क्यों? अगर आप पश्चिमी उत्तर प्रदेश देखेंगे जहाँ चुनाव खत्म हो गए, वहाँ पे ये जो कृषक आंदोलन का एक बहुत बड़ा असर पड़ा। जिस जगह में भारतीय जनता पार्टी पाँच साल पहले 2019 का लोकसभा चुनाव, फिर आपका 2014 का लोकसभा चुनाव, ये तीनों चुनाव में, और 2014 का लोकसभा चुनाव के पहले आपको याद है कि मुजफ्फरनगर में जो सांप्रदायिक दंगा हुई थी जाट और मुसलमान के बीच, ये सारे इस पूरा इलाका में भारतीय जनता पार्टी भारी बहुमत से जीता, मगर इस बार कमजोर हो गए।
उसका इफेक्ट है बहुत ज़्यादा।
इसमें को किसी का दो राय नहीं है, राष्ट्रीय स्वयंसेवक का कार्यकर्ता खुद कह रहे हैं, और मोदी जी ने वो कानून भी रद्द कर दिया, वापस ले लिया। तो इस चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के लिए पूर्वांचल का महत्व और हो गया, क्योंकि अगर पश्चिमी इलाका में नुकसान हो रहा है तो कितना वो पूर्वांचल में ज्यादा विधायक जीत के आएंगे, इसके ऊपर निर्भर कर रहे हैं कौन सरकार बनाएंगे।
देखिए, पूर्वांचल की जो स्थिति इस समय है उसमें मेरे ख्याल से BJP की स्थिति कमज़ोर है, और उसका केवल किसान आंदोलन से मतलब नहीं है। देखिए, किसान आंदोलन का यहाँ पे उतना इफेक्ट मुझे नहीं दिखाई पड़ा। उसके दो बड़े रीजन हैं। जो अपर मिडिल क्लास है किसान उसमें भी बहुत है, वो कहीं ना कहीं वो BJP के इन्फ्लुएंस में है, जो ईमानदारी से बात बताऊँ। लेकिन जिस तरफ मैंने अभी आपका थोड़ी देर पहले ध्यान आकर्षित किया, जो पिछड़ा वर्ग है, तो पिछली बार जो BJP ने सोशल इंजीनियरिंग की थी, गैर यादव जो पिछड़ा वर्ग है, <clears throat> उसमें बहुत सारे छोटे छोटे दल हैं, वो राजभरों की पार्टी है, सुभाष सपा है, समानता दल है, कौन कौन है, तो इस सबको जोड़ के पिछड़े को पूरा उन्होंने इंटैक्ट किया, वो मोर देन फोर्टी परसेंट है। माइनॉरिटी का वोट तो है ही है, वो तो पहले भी BJP को नहीं मिलता था, अभी भी कोई सवाल नहीं है उसका।
नहीं, मुस्लिम यादव लोग तो वैसे भी
नहीं नहीं, माइनॉरिटी के वोट और यादव के वोट तो मान लीजिए पिछली बार भी आप कह सकते हैं कि नहीं, लेकिन जो अदर देन यादव पिछड़ा वर्ग है वो पूरी तरह इंटैक्ट था BJP के साथ।
जी जी जैसे
तो पूरा अपर कास्ट प्लस वो ये मिला के फिर परसेंटेज तो उनका बट अब ये सब बहुत ज़्यादा था, लेकिन अब की बार वो बिल्कुल टूट गया है।
विजय जी, हाँ, यही बात अभय जी, अभय दुबे जी ने कहा कि इस बार जो सामाजिक गठजोड़ है, जो गठबंधन है, ये सपा का, samajwadi party का ज़्यादा इसमें शक्ति है और विरोधाभास अंदर अंदरूनी विरोधाभास कम है।
हाँ।
इस बार भारतीय जनता पार्टी से बहुत सारे लोग छोड़ के चुनाव का पहले चले गए सपा के पास, तो एक तरह से जो सोशल कोalition, जो सामाजिक गठबंधन है, जो सामाजिक गठजोड़ है, सपा का जरा ज़्यादा शक्तिशाली है। ये आप
देखिए एक बात बताएं आपसे, लोग छोड़ के गए इससे नहीं सपा मजबूत हो गई, वो छोड़े क्यों इस पे नहीं कोई ध्यान देता है। जो वहां पे कैबिनेट मिनिस्टर थे और BJP उनको पूरा सम्मान दे रही थी, ऐसा नहीं है, ठीक है उनकी योगी से नाराजगी रही होगी, लेकिन BJP का सेंट्रल हाई कमान उनको पूरा महत्व दे रहा था, चाहे वो दारा सिंह चौहान रहे हों, शाक्य रहे हों, सैनी रहे हों। और आपको याद होगा BJP ने लास्ट टाइम में बड़ी कोशिश की कि इन लोगों को रोका जाए, वो क्यों गए सपा में? ये किसी ने सोचा कि जहां उनको इतना मर्तबा मिला हुआ था, वो अपने से गए थे BJP में पिछली बार और उनको पूरा महत्व मिला, वो क्यों छोड़े? क्योंकि वो सेंस कर गए थे जो पब्लिक का मूड है, जो पिछड़े वर्ग के लोग हैं, जो ग्रामीण इलाके में जिस पर आप कह रहे थे रहते हैं, बेरोजगारी का इश्यू हो, महंगाई का इश्यू हो, उन्होंने चूंकि वो सब लोग जमीनी नेता हैं, वो ग्रास रूट के नेता हैं, उन्होंने सेंस कर लिया कि पब्लिक कहीं ना कहीं एंटी है इस समय,
एक तरह से सत्ता विरोधी,
सत्ता विरोधी लहर को उन्होंने सेंस कर लिया। और अपने, चूंकि वो जमीन के नेता हैं, पिछड़े हैं, तो उनको तो अपने पिछड़े वर्ग में उनको तो मालूम है ना कि क्या स्थिति है। आखिर उनके मतदाता आके उनसे जो कहते रहे होंगे तो वो समझते रहे। अगर आप फर्ज कीजिए कि जो नेता छोड़ के गए उनके सारे मतदाता आके अगर ये कहते कि नहीं साहब BJP बहुत अच्छी है, तो वो क्या करते?
मैं समझ गया आपका बात, आप अपना सवाल का जवाब आपने खुद दे दिया।
एक और सवाल है मेरे पास, उत्तर प्रदेश का राजनीति में आज नहीं, बहुत साल से, बहुत दशक से जात का एक असर है, इसमें किसी का दो राय नहीं है। तो आप कुछ दिन कुछ देर पहले बता रहे थे बेरोजगारी, महंगाई, कोरोना काल के बाद हमने देखा गंगा में लाश बह रहे थे, स्वास्थ्य सेवाएं, शिक्षा क्षेत्र, आपने आरक्षण का बात किया, जो आपका गाय घूम रहे हैं, लोगों का फसल रात भर उसको जग के रहना पड़ता है, ये सारे मुद्दा कितना महत्वपूर्ण होगा? या लोग अभी भी अपनी जाति, धर्म, आस्था के ऊपर मतदान करेंगे? यही सवाल है। व्हाट इज मोर इंपॉर्टेंट, वो आपका जात, आपका सामाजिक जो जो मुद्दा या जो अर्थनैतिक, जो इकोनॉमिक मुद्दा है, जो इश्यूज है। हाँ जी।
ये देखिए दो चीज़ें हैं। वो आपने एक चीज़ से सही कही कि जातिवाद यहाँ पे पहले से हावी था, और मेरा अपना परंजय जी एक साफ मानना है कि जातीय मिथ यहाँ कभी नहीं टूटेगा, क्योंकि इलेक्शन जो है, जब इलेक्शन होता है वो एक लाख लोग कहें कि अब की बार जातिवाद नहीं चल रहा है, आखिर सब चीज़ें एक दूसरे से को रिलेटेड हैं। जो आपने जितने पॉइंट उठाए, जब पिछली बार सोशल इंजीनियरिंग क्यों किया इन्होंने, अगर जाति का नहीं मिथ था तो सोशल इंजीनियरिंग करने का क्या मतलब था? भाई हमारे सोशियो इकोनॉमिक प्रोग्राम है, उस पर आप आइए, उस पर जाति को जोड़ने, जाति सम्मेलन ये लोग करते थे, इवन BJP के लोग हर जब बड़े नेता जाति सम्मेलनों में जाते थे, तो वो चीज़ तो नहीं खत्म होने वाली है। और वो अब की बार भी है, और अब की बार मंडल कमंडल पर हावी है। और उसी जाति में जैसा मैंने आपसे कहा ना कि रिजर्वेशन, तो वो डायरेक्ट उसके रोजगार से रिलेटेड है ना, तो वो चीज़ें एक दूसरे से को रिलेटेड है। भाई उनकी जाति का रिप्रेजेंटेशन तो वो देखते ही हैं, और उनकी जाति की नौकरी चली जाए, उनके लोग बेरोजगार हो जाएं, भूखे मरने लगे, तो फिर उनको वो चीज़ें और ज़्यादा अट्रैक्ट करती हैं कि भाई ठीक है हमारे योगी जी तो नहीं है ना पिछड़े हैं, तब उनको वो आशा की किरण दिखाई देती है कि भाई दिखाई देती है कि भाई कहीं, हाँ।
नहीं, वो तो उनके खिलाफ जो बात करते हैं बोला ठाकुरवाद।
अच्छा, उन्होंने खुद ही एक चैनल पे कह दिया कि हाँ मैं हूँ, इस तरह से, मतलब इस तरह की बात उन्होंने कही, उन्होंने खुद ही इस बात को कहा। तो दूसरी चीज़ मैं बताऊँ आपको, सबसे बड़ी बात यह है कि जैसे आरक्षण क्या है, आरक्षण पिछड़ी वर्ग, पिछड़ा वर्ग क्यों मानता है? पिछड़े हैं, दलित हैं, शोषित हैं, इसीलिए तो मानते हैं। तो उसका तो रोजगार से रिलेशन है ही है, ऐसा तो नहीं है कि नहीं है। तो ये दो हर चीज़ें एक दूसरे से को रिलेटेड है। मेरा अपना मानना है कि जातीय प्रथा यहाँ नहीं समाप्त होगी।
विजय जी, अभी भी ग्रामीण इलाका में गरीब लोग ऐसे हैं, महिलाएं, मर्द, सब लोग आज भी मोदी जी को एकदम ईश्वर भगवान मानते हैं कि हमारे लिए तो एक मुफ्त में रसोई गैस का सिलेंडर दिया, हमारा जनधन खाता में हमारा थोड़ा सा ज़मीन है, हमें तो छः हज़ार रुपया मिल गया। ये कोरोना काल में हमें पाँच किलो गेहूं और ढाई किलो चने का दाल हर महीना में हमारे पास आ रहे। प्रधानमंत्री आवास योजना, ठीक है सरपंच ने कुछ पैसा खा लिया, फिर भी तो हमें कुछ मिल गया। अलग अलग जो कार्यक्रम है, सामाजिक कार्यक्रम है, आपका स्वच्छ भारत और भी बहुत सारे कार्यक्रम, इसका फ़ायदा आम आदमी और गरीब को मिला और इसीलिए लोग कह रहे हैं कि हम कमल का बटन दबाएंगे।
देखिए, दो चीज़ें हैं। ये योजनाएं तो पूरे देश में है, क्यों नहीं बंगाल में लाभ मिला? बिहार का इलेक्शन का क्या परिणाम है आप जानते हैं मुझसे बेहतर, वहाँ क्यों नहीं उसका असर हुआ? अगर BJP ने इतना बड़ा कार्यक्रम किया था तो ये हिम्मत तो नहीं थी ना कि बिहार में इंडिपेंडेंट लड़के चुनाव जीत लेते। अगर इतना बड़ा पब्लिक को वो एड्रेस कर रहे थे और मुफ्त में जो अनाज मिला है उसमें बहुत तरह की आप शिकायतें सुने होंगे कि नमक में रेत और शीशे की वो चूरे भी मिले, जिसको पाँच महीने मिला और एक बार भी अगर वो मिल गया शीशा का चूरा तो समझिए उसका पूरा खत्म हो गया। तीसरी बात, इन्होंने उसको इकतीस मार्च तक के लिए घोषणा की है, उसके बाद क्या होगा? भाई आप किसी की नौकरी छीन लीजिए और कहिए कि हम आपको पाँच किलो राशन देते हैं और दो हज़ार रुपया महीना देते हैं, उसकी बीस हज़ार की नौकरी गई, उसके ऊपर क्या इसका असर होगा?
आपने सवाल का जवाब ठीक तरह से दिया। हमें दो और सवाल बाकी है। एक सवाल है कि देखिए, बहुत लोग कह रहे हैं कि अगर भारतीय जनता पार्टी इस बार उत्तर प्रदेश का चुनाव भी दोबारा जीत जाते हैं, आप जानते हैं उत्तर प्रदेश का इतिहास, एक ऐसा एक भी मुख्यमंत्री नहीं है जो दो बार एक के बाद एक जीत के नहीं हुआ है।
दोबारा कंटिन्यूअस नहीं हुआ है बात।
हाँ, बाद में आए, वो तो अलग बात है, एक, एक के बाद एक, पाँच साल के बाद एक बार पाँच साल और। फिर भी जो जैसे भारी बहुमत मिला था 312, 403 में 312, ऐसा नहीं मिलेगा। अगर ये कांटे का टक्कर एक बहुत 200 के आसपास भारतीय जनता पार्टी पहुंच जाते हैं तो मुख्यमंत्री Yogi adityanath नहीं बनेंगे और कोई बन सकता है। इसके बारे में आप कुछ कहिए।
देखिए, पहली तो मेरा मानना है कि अभी पब्लिक जब बहुमत दे रही है किसी को तो पूरी तरह से दे रही
मगर लहर होगा इस बार भी।
है। साइकिल के चांसेस ज़्यादा है गठबंधन के, और अगर साइकिल को 10-5 कम मिले तो वो लोगों से मिल जाएंगे, जिसकी संभावना मुझे नहीं लगती। पश्चिमी उत्तर प्रदेश आप मुझसे ज़्यादा जानते होंगे, क्योंकि जो सीटें वहाँ से कम हुई हैं इनकी, और मुझे लगता है कि सैकड़ों की संख्या में कम हुई, कहाँ से कवर करेंगे, कहाँ से कवर होगा बताइए?
आनंद, ये सवाल के साथ एक और सवाल है, आखिरी सवाल पूछने के पहले मैं पूछता हूँ, ये जो लोग भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ है, विरोध कर रहे हैं, इन लोग का वोट बांट जाएगा। कुछ हाथी mayawati जी के पास चले जाएंगे, कुछ चले जाएंगे ये ओवैसी, ए I am I am, कुछ कांग्रेस के साथ चले जाएंगे, और, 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 और इसका फायदा भारतीय जनता पार्टी का मिलेगा।
ऐसा लोगों का मानना है। नहीं, ऐसा लोग, कुछ लोगों का मानना होगा। देखिए मैं बता रहा हूँ, ओवैसी कोई फैक्टर ही नहीं है यहाँ। ओवैसी का पूरे यूपी में वही हश्र होगा जो बंगाल में हुआ, क्योंकि कोई नहीं, बिहार में पहला ट्रायल था और बिहार में लोगों को शायद भ्रम हो गया हो और बिहार से ही लेसन लिया लोगों ने।
बिहार में तो नहीं हुआ।
जिस तरफ आप इशारा करना चाहते हैं, जिन लोगों की तरफ, वो बिहार से लेसन ले चुके हैं। इवन आपको बताऊं, माइनॉरिटी के लोग इतने सजग हैं कि वो सपा और कांग्रेस में भी देख रहे हैं कि कौन अच्छा कैंडिडेट है, वो जहां भी रहेंगे इंटैक्ट रहेंगे। और जिस आपने जो अभी जो पहला सवाल किया था कि मुख्यमंत्री, तो ये तो मान लीजिए कि 200 के नीचे जाने पे मुख्यमंत्री होने का कोई सवाल ही नहीं उठता इनके।
मेरा आखिरी सवाल विजय जी, बहुत लोग कह रहे हैं कि इस बार जो भी नतीजा उत्तर प्रदेश में होता, इसके एक असर पड़ेगा पूरा भारतवर्ष का राजनीति के ऊपर और भारतवर्ष के लोकतंत्र के भविष्य के ऊपर। आपका क्या राय है?
देखिए, मेरा एक चीज़ मानना है, हर चुनाव का कुछ न कुछ असर होता है, कोई ऐसा चुनाव नहीं होता जिसका कुछ असर नहीं पड़ता है। लेकिन 2024 का जो इलेक्शन होगा, मैं नहीं मानता कि केवल उत्तर प्रदेश की राजनीति का असर पड़ेगा, क्योंकि 2024 का इलेक्शन BJP के लिए बहुत ही कठिन होगा। चाहे यहाँ यूपी में जीते या हारे, जीतने की संभावना तो मुझे कहीं नहीं लगती है, लेकिन ऐसा नहीं है। क्योंकि आप देखिए, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान में जब कांग्रेस जीती थी तो उसका लोकसभा में कितना असर पड़ा कांग्रेस में?
बिल्कुल नहीं पड़ा।
कोई असर नहीं पड़ा, क्योंकि वो बिल्कुल डिफरेंट इश्यू है। और आज जो है यूपी में देखिए, अगर एंटी इनकम्बेंसी योगी की है तो क्या एंटी इनकम्बेंसी मोदी जी की नहीं है?
भाई, आपने अभी जिन योजनाओं के बारे में बताई, ये केंद्र सरकार द्वारा दी जा रही है, तो उसमें जो इरेगुलरिटीज़ है, जो पब्लिक भुगत रही है, हम कहते हैं बेरोजगारी का एक इशू ले लीजिए, तो क्या उसके लिए केवल स्टेट गवर्नमेंट जिम्मेदार है? तो ये कहना, और ये आने वाले समय में आप तो आर्थिक मामलों के विषय हैं परंजयदा, आप जानते हैं कि आर्थिक स्थिति इस समय जितनी भयावह है देश में, शायद वो कभी नहीं थी। और मैं एक पॉइंट आपको ज़रूर लिखित करना चाहूँगा कि जब डॉक्टर मनमोहन सिंह जी थे तब भी दुनिया में आर्थिक मंदी का दौर आया था, लेकिन एक मनरेगा की स्कीम ने करोड़ों लोगों की जेब में जो पैसा डाला, लोगों की परचेजिंग पावर जो उन्होंने बढ़ाई और उससे जो डिमांड बढ़ी, उसी से मेरा अपना मानना है व्यक्तिगत, आप ज़्यादा उस पर
नहीं नहीं, बाद में 2000 मोदी जी प्रधानमंत्री होने के बाद भी कहा मनरेगा कांग्रेस
एक स्मारक है, वो पार्लियामेंट में उन्होंने कहा था कि मैं इसके असफलता का स्मारक है, लेकिन उसने पूरे आर्थिक मंदी से करा।
असफलता का
और मैं आपको एक और एग्जाम्पल दे दूं, अगर एक मिनट समय हो आपके पास तो। जो छठा पे कमीशन गवर्नमेंट ने लागू किया, उसके बाद भी देश में परचेजिंग कैपेसिटी बहुत बढ़ी। मैं आपको बता दूं, यहाँ से 200 किलोमीटर पे दक्षिणांचल में सारे एनटीपीसी के प्रोजेक्ट हैं, मैं एक बार वहाँ गया हुआ था, तो मैं अचानक पहुँचा तो देखा मैंने कि हजारों गाड़ियाँ मारुति की और होंडा की खड़ी थी वहाँ पे। मैंने पूछा ये क्या है भाई, यहाँ पे अचानक क्या बात हो गई? तो लोगों ने बताया कि साहब यहाँ पे सब शोरूम जो है वो शोरूम वाले यहाँ पे वो लगाए हैं। मैंने कहा यहाँ कौन सी? तो बोले नहीं, छठा पे कमीशन लागू हो गया है। और मैं एक हफ्ते के बाद गया तो वहाँ कोई गाड़ी नहीं बची थी। तो परचेजिंग कैप पर, लोगों की शक्ति जो है वो इतनी कम हो गई है कि आज स्थिति जो है,
और आ, आप जैसे देख रहे हैं मनरेगा के ऊपर दोबारा केंद्र सरकार, हाँ हाँ नहीं नहीं, उसका निर्भरता बढ़ गया,
बजट कम कर दिया जी, निर्भरता उनकी बढ़ी, लेकिन इस बार उन्होंने बजट कम कर दिया, उसके चाहे जो रीजन हो, पॉलिटिकल रीजन हो। लास्ट में एक चीज़ और कह दूंगा कि शहरी मतदाताओं में और शहरों को आप बनारस शहर से कंपेयर मत करिएगा। बनारस की स्थिति थोड़ा सा मैंने आपसे शुरू से कहा कि आरएसएस यहाँ शुरू से बहुत मैकेनाइज ढंग से इसको ईस्टर्न इंडिया का नागपुर के रूप में देखती है बनारस को, तो इससे आप गाजीपुर, बलिया, जौनपुर शहर में देखिएगा तो यहाँ से बिल्कुल अलग चीज़ होगी।
धन्यवाद धन्यवाद
और बनारस में भी इनकी एक सीट कैंट की जो है वो बहुत टफ लड़ाई होने जा रही है उसमें।
धन्यवाद विजय कृष्ण जी, धन्यवाद।
Thank you.
आप सब सुन रहे थे विजय कृष्ण जी को, वरिष्ठ पत्रकार, सामाजिक कार्यकर्ता, उत्तर प्रदेश का चुनावी मुद्दा के बारे में, चुनावी आ, क्या नतीजा है, माहौल क्या है, इस सारे विषय के ऊपर उन्होंने विश्लेषण किया। आप सब देखते रहिए NewsClick, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बटन दबाइए। धन्यवाद, नमस्कार।